Everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो आज हम बात करेंगे जो आपकी बिहार में फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसी आई हुई है, ये, ये आपका रिसेंटली अभी एडवर्टीजमेंट निकली हुई है, तो इसी के बारे में हम बात करेंगे कि फॉर्म को कौन कौन फिल कर सकता है, क्या इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, क्या सिलेबस है और कैसे कैसे इस फॉर्म को फिल करना है, ठीक है ना। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हो कि पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग बिहार सरकार ने Vanrakshi यानी कि फॉरेस्ट गार्ड की जो वैकेंसी होती है उसके लिए पुरुष एवं महिला जो उम्मीदवार हैं उन सभी के लिए वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है ना। तो देखो भाई यहाँ पर क्या है, सबसे पहली बात कि इसकी जो लास्ट डेट होगी वो है आपकी, यहाँ पर देख लो लास्ट डेट है आपकी फोर नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी, यानी कि आपका चार सितंबर दो हज़ार बीस की आपकी आवेदन करने की अंतिम तिथि है, क्लियर है। इसके बाद में यहाँ पर आपकी वैकेंसी किसके ऊपर है, तो लेवल थ्री यानी कि जो आपका लेवल थ्री होता है उसमें वेतनमान होता है आपका इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके sixty nine thousand one hundred तक का, क्लियर है। इसमें आपकी वैकेंसीज कितनी है, चार सौ चौरासी यानी कि फोर एट्टी फोर वैकेंसीज हैं और इनमें आपकी जो है रिक्रूटमेंट होनी है, क्लियर है। और इसको जो आपकी एप्लीकेशन भरने स्टार्ट होंगे तो वो आपके स्टार्ट हो जाएंगे ट्वेंटी वन से, यानी कि आपके अभी जस्ट होने ही वाले हैं, कल से आपके स्टार्ट हो जाएंगे सारे फॉर्म फिल होने, तो ये आप जाके फिल ज़रूर करें, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर आपका जो बिहार सरकार की तरफ से ये की जा रही है किस नियमावली के अंदर आती है, तो बिहार अवर से, वन सेवा नियमावली दो हज़ार तेरह के अंतर्गत यहाँ पर आपका जो रिक्रूटमेंट है वो हो रहा है। तो खैर ये सब हमारे जो है काम की बातें नहीं हैं। एक बार हम फटाफट से यहाँ पर आ जाते हैं कि आपकी वैकेंसीज़ का ब्रेकअप क्या है। तो यहाँ पर आपका सामान्य वर्ग की वैकेंसीज़ है वन एट्टी सिक्स, इसके बाद में आर्थिक रूप से कमज़ोर यानी जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है उसकी फोर्टी वन वैकेंसीज़ हैं। इसके अलावा जो आपकी अनुसूचित जाति हैं और इसके बाद अनुसूच अनुसूचित जनजाति हैं, ठीक है ना। तो एस सी और एस टी यानी कि सेवेंटी टू हैं आपकी एस सी में और एस टी में आपकी सात वैकेंसी आती हैं। और इसके अलावा जो अन्य पिछड़े जो आपके वर्ग हैं उनकी फोर्टी सिक्स वैकेंसीज हैं, ठीक है ना। ये तो बात हो गई। इसके अलावा अगर जो पैंतीस परसेंट आपकी वैकेंसीज हैं वो आपकी महिलाओं के लिए दी गई हैं, तो ये आपकी महिलाओं की जो वैकेंसीज हैं उनका ब्रेकअप दिया गया है। फिफ्टी एट you are में, ट्वेल्व आपकी ई डब्ल्यू एस में, ट्वेंटी फाइव एस सी में, टू एस टी में, इसके अलावा सेवनटीन आपकी अदर बैकवर्ड क्लासेस में, क्लियर है। तो ये आपका यहाँ पर वैकेंसी का ब्रेकअप हो गया। इसके अलावा आपकी ये और कुछ वैकेंसीज हैं तो ये भी आप देख सकते हो फिलहाल। अब जरा हम फटाफट से कट ऑफ तिथि देख लेते हैं। तो जो भी आपकी आयु की या फिर आपको जो भी जो भी डिग्री वगैरह मांगी होगी शैक्षणिक योग्यता, तो उसकी जो डेट देखी जाएगी ना, उसको देखने के लिए वो लोग जो लेंगे वो होगी वन एक जनवरी दो हज़ार बीस, ठीक है ना। तो एक जनवरी दो हज़ार बीस तक आपकी जो भी शैक्षणिक योग्यता है वो पूरी हो जानी चाहिए, या फिर जो भी आयु मांगी गई है वो आयु आपको कंप्लीट कर लेनी होगी, क्लियर है। इसके अलावा जो आरक्षण है वो आपको बिहार के जो बिहार पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण जो मिलता है उसके अधिनियम नाइनटीन नाइन्टी वन के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, आपको आरक्षण मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा ये जो फॉर्म है ये आपका इंडिया में कोई भी भर सकता है, ज़रूरी नहीं है कि आप बिहार का डोमिसाइल हो आपके पास या नहीं हो, आप कहीं भी हो इंडिया में आप जाके ये फॉर्म को फिल कर सकते हो, ठीक है ना। एक बात ये हो गई।
और इसके अलावा अगर आप देखना चाहो तो Vanrakshi में आपके लिए पात्रता क्या है, ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है ना, ये भारतीय नागरिक होना जरूरी है, यानी कि आप कहीं से भी हो भारत में आप ये फॉर्म जाकर फिल कर सकते हो। अब शैक्षणिक योग्यता क्या है आपकी Vanrakshi पदों पर भर्ती के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता आपकी टेन प्लस टू, यानी कि आपको इंटर किया होना चाहिए, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। और अभ्यर्थी की जो उम्र है वो इसका देखो, उम्र का जो आपका ब्रेकअप दिया गया है वो इस तरीके से है कि न्यूनतम आयु आपकी 18 वर्ष हो और आपकी अधिकतम आयु कितनी हो, 23 वर्ष, तो आपको 18 से 23 वर्ष का होना चाहिए। इसके अलावा ये जो डेट ऑफ रिकॉर्डिंग होगी, यानी कि जिस डेट पर आपका देखा जाएगा कि आप इस डेट पर अपना क्राइटेरिया पूरा कर रहे हो नहीं कर रहे हो, वो आपका 1 जनवरी 2020 का है, ये मैं आपको बता ही चुका हूँ, ठीक है। तो फटाफट से एक बार syllabus दिखा देता हूँ। इसके अलावा ये पूरी नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर अपने टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। ये जरा आप एक बार शारीरिक मापदंड देख लें, यहाँ पर आपके 160 सेंटीमीटर की आपकी न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए। किसके लिए, तो अनुसूचित जाति के लिए, ठीक है ना, ये अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए है, क्लियर है। इसके अलावा न्यूनतम सीना होना चाहिए आपका 79 सेंटीमीटर का, ये है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति यानी एस टी, एस सी और एस टी के लिए। इसके अलावा आपका वैसे नॉर्मली 165 और 81 होना चाहिए और जो सीना का न्यूनतम फुलाव है वो 5 सेंटीमीटर का होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये सारी बातें तो हैं पुरुष अभ्यर्थियों के लिए। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ महिला अभ्यर्थियों के लिए, तो उनकी न्यूनतम ऊंचाई मांगी गई है 155 सेंटीमीटर और जो अन्य एस सी एस टी के लिए और जो अन्य हैं आपके यानी you are हो गए, इसके अलावा O B C, E W S वगैरह हो गए, तो उनके लिए 160 सेंटीमीटर की आपकी जो है न्यूनतम ऊंचाई चाहिए है। और पैदल चलने की क्षमता महिलाओं की चाहिए 4 घंटे में 14 किलोमीटर और जो अन्य हैं उनके लिए भी चौ-, 4 घंटे में 14 किलोमीटर है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, आपका बस हाइट में 5 सेंटीमीटर का अंतर दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपका जो चयन करने की प्रक्रिया होगी वो प्रथम चरण में आपकी एक लिखित परीक्षा होगी, ठीक है ना, जो कि लेवल जो होगा पेपर का वो आपका टेन प्लस टू लेवल का होगा, ठीक है। तो ये सारी बातें यहाँ पर हैं। और टेन प्लस टू लेवल में आपके कौन कौन से सब्जेक्ट आ रहे होंगे, तो यहाँ पर आपका गणित और सामान्य ज्ञान क्या होगा, मैट्रिकुलेशन के समकक्ष स्तर का होगा, यानी कि आपका 10वीं क्लास के, अ, जो समकक्ष होगा वो आपकी मैथ और यहाँ पर साइंस पूछी जाएगी, ठीक है। और ये जो प्रश्न पत्र होंगे आपके हिंदी भाषा में और इंग्लिश भाषा में, दोनों ही भाषाओं में आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। अब आपको पता ही है इंग्लिश का पेपर तो इंग्लिश में ही आएगा, तो ये कोई आपको बताने वाली बात है नहीं, ठीक है। इसके अलावा जो प्रश्न पत्र होगा वो आपका 2 घंटों का प्रश्न पत्र होगा, जिसमें आपके 4 भाग होंगे यानी 4 पार्ट्स होंगे, जिसमें टोटल आपके 100 प्रश्न बहुविकल्पी है, यानी कि आपके एमसीक्यूज होंगे कितने, तो 100 आपके एमसीक्यू होंगे और प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको 4 अंक दिए जाएंगे। और जो आपका पूरा पेपर होगा लिखित परीक्षा का, वो अगर 100 क्वेश्चन है तो टोटल आपके नंबर कितने हो जाएंगे, अगर एक क्वेश्चन 4 नंबर का है तो 400 नंबर का आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर होगा, ठीक है ना। अब एक बार मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कितने कितने सवाल कहाँ कहाँ से आएंगे। तो देखो 4 भागों में डिवाइड किया था। सबसे पहले भाग में आपके 30 प्रश्न आने हैं, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की सामयिक घटनाएं, भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ठीक है ना। इसके अलावा आपका भूगोल हो गया, राजतंत्र हो गया भारत का, और शासन, आर्थिक एवं सामाजिक विकास से संबंधित प्रश्न जो भी होंगे वो आपके यहाँ पर पूछे जाएंगे भाग 1 में, ठीक है।
इसके अलावा भाग दो आ गया। भाग दो में आपका दसवीं स्तर की जो मैथमेटिक्स होती है ना, उसके हिसाब से जो भी आपके आधार सूत्र करके संख्या ज्ञान, आंकड़ों का निर्वचन, आंकड़ों की पर्याप्तता आदि संबंधित प्रश्नों पर आधारित होंगे, ठीक है ना। इसके अलावा भाग तीन में आपके पच्चीस प्रश्न सामान्य ज्ञान के पर्यावरण, परिस्थिति, इसके अलावा जैव विविधता, जलवायु परिवर्तन संबंधी सामान्य मुद्दे पर संबंधित प्रश्न होंगे, ठीक है ना। ये आपके भाग तीन के प्रश्न हैं। देखो भाग एक में तीस प्रश्न आएंगे, भाग दो में आपके पच्चीस प्रश्न आएंगे, भाग पच्चीस आएंगे। इसके अलावा भाग चार में आपके भाग चार का जो उद्देश्य है वो है हिंदी भाषा के अपने विचारों का सही रूप करना, ठीक है ना। तो उसमें आपका गद्य पद्य जो भी है वो सारा आपका उसमें आएगा। प्रश्न पत्रों का स्वरूप आमतौर पर निम्न प्रकार का होगा, मतलब जो आपका स्वरूप होगा वो होगा उसमें शब्द प्रयोग होंगे, शब्द भंडार होंगे और दिए गए गद्यांशों को समझना होगा, और इसके अलावा उसमें हिंदी व्याकरण आएगी, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर आपका ये बेसिक सा पेपर हो गया। और जो पाठ्यक्रम होगा वो आपको सिलेबस शीघ्र ही आपको कहाँ कहाँ प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। जैसे ये तो आपका बेसिक टॉपिक हो गए, अब जो पूरा सिलेबस है ना वो पूरा का पूरा सिलेबस आपको वो लोग साइट पर जल्दी ही प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख लो सिलेबस शीट्स के अंदर syllabus for forest guard in environment, forest and environment change tab के अंतर्गत विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार उन्नीस के लिए जो आपका सिलेबस दिया गया है वही पाठ्यक्रम यहाँ पर लागू होगा, ठीक है ना। तो ये आप जाके डाउनलोड जरूर कर लेना, जो आपका यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया गया होगा किसके लिए, syllabus for forest guard in environment, forest and climate change. यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन नंबर था वो एक दो हज़ार उन्नीस, ठीक है। तो उसका जो सिलेबस था सेम सिलेबस यहाँ पर आपका एप्लीकेबल होगा, नहीं तो मैं एक वीडियो में पूरा का पूरा आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में बता देना आपको पूरा अगर डिस्क्रिप्शन चाहिए होगा, ठीक है। खैर ये हो गई आपकी सारी चीज़ें, निगेटिव मार्किंग भी होगी आपकी। तो यहीं पर मैं सेशन को एंड करता हूँ। आपको मैंने सारी बेसिक बातें समझा दी हैं, अगर कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, फिर मैं आपको वहाँ पर क्लियर कर दूंगा। जो बेसिक बेसिक बातें हैं वो सारी मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। तो God bless you all, take care, bye bye. अपना ध्यान रखें और सुरक्षित रहें।